तो इस एपिसोड की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। पिछले एपिसोड के एंड में देखा था, हमारा मेकटर तो भाई बहुत सारी बातें बोल लेता है, लेकिन लिटरली वो लड़की एक्सपोज कर देती है कि भाई तू जीन कंट्री का मेंबर है ही नहीं, या तो कोई और यहाँ पर है, बता दे एग्जैक्टली कौन है। रही बात मुझे यहाँ पे कैसे आइडिया है, क्योंकि जब तुम्हारे सेटर ने पाँच सौ साल पहले देश बनाया था, अब उसके पास तो ड्रैगन की पावर नहीं थी, उसको बनाना आसान यहाँ पे नहीं था। हाँ तो क्लैन यहाँ पे था, जीन जैंक ऐसा कुछ तो क्लैन का नाम था, हम मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, ऐसे तो कुछ तो था, जिसके साथ भाई तुम्हारे सेटर लोगों ने टीम अप यहाँ पे किया था और देश यहाँ पे बनाया था। जब तुम लोग को इतना कमाल का आइडिया आया ही था, जब ये सब कुछ यहाँ पे एग्जीक्यूट करना था, तुम हमसे सपोर्ट मांगने नहीं आते, तुम उसी क्लैन से जाके सपोर्ट यहाँ पे मांगते, लेकिन तुम मेरे पास यहाँ पर आए हो, बताओ कैसे, क्यों यहाँ पर आए हो, क्या तुम्हारा मकसद है, जल्दी बताओ। हमारा मेन कैरेक्टर भी सोचता भाई मैं पागल आदमी था, जो मैंने बोला ना ये सब मॉडर्न टाइम के आइडिया यहाँ पे था, जो सुनने से बहुत ज़्यादा एडवांस यहाँ पे लगता है, तो इनको भी बहुत ज़्यादा हाई लगा। तो जाहिर सी बात है साले विश्वास नहीं कर रहे, भाई सब मेरे पीछे आ रहे, अरे मम्मी रे बचा लो। तो लॉर्ड शाह सामने आती हो, खबरदार इनको किसी ने हाथ भी लगाया तो जो सुनते वो कहती भाई मैं लगाऊंगी, क्योंकि हमारा एरिया है, हमारे एरिया में तुम अपनी मर्जी से आते हो, लेकिन मेरा मेरी मर्जी से जाते नहीं हो, समझ गए। हमारा मेकअप भी कहता आपने सही बोला, मैं जिन कंट्री का मेंबर हुई नहीं, मैं तो आपके दुश्मन देश क्वेन कंट्री का मेंबर हूँ। वो भी कहती यस मुझे लगा था तुमको भी ये बात पता ही होगी, दुनिया में मुझे सबसे ज़्यादा नफरत करती हूँ ना वो क्वेन कंट्री के लोगों से यहाँ पे करती हूँ, तो बोलो कैसे मरना पसंद करोगे। हमारा मैं कटा कहता रुको मुझे यहाँ पे मत मारो, मैं तुमको एक बातें बताना चाहूँगा। I know मैं क्वेन कंट्री का मेंबर यहाँ पर हूँ, लेकिन मेरी हालत भी ना तुम जैसे की है भाई, मैं भी लिटरली चाहता हूँ कि वो देश यहाँ पे बर्बाद हो जाए। तो ये जो थी ना आशा, वो भी कहती है अरे सुनिए ना क्या करे, वो मुसीबत में लगते हैं, सारे बंदे उनके पीछे पड़े हुए हैं, हम बचाए क्या। ली टियन कहता है कि नहीं मुझे अपने राजा पे पूरा भरोसा है, वो बचा लेंगे अपने आप को। उसको क्यूरियोसिटी हो जाती है कि भाई उसने अपनी आइडेंटिटी रिवील कर दी, वो क्वेन कंट्री का है, और सामने जो औरत है बड़ी खूंखार औरत है जो क्वेन कंट्री के मेंबर को एकदम हेट करती है। तो मैं भी देखता हूँ ये राजा अपने आप को इस मुसीबत से कैसे बचाता है। हमारा मेकटर मालूम है क्या बोलता है कि मैं क्वेन कंट्री का मेंबर हूँ, वहाँ के जो डाजी है ना मैं वो हूँ ली टियन, यानी ये ली टियन का पोजीशन ले रहा है। जो ली टियन भी सुन लेता हूँ देख सकते हो उसका ऐसा रिएक्शन यहाँ पे था। तो वो भी कहते ली टियन या या मैंने सुना है जो पहले उनका पुराना राइट मिनिस्टर था और बाद में उसको डाजी बना दिया गया, सच है क्या? हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता है यह सच है, आपने एग्जैक्टली सही सुना है, मैं ही हूँ वो ली टियन। क्या ना भाई मैं भी नहीं कभी चाहता कि वो टू फैमिली आगे यहाँ पे रहे और देश आगे यहाँ पे रहे, मैं तो उसको बर्बाद करके उसका पावर यहाँ पे हासिल करना चाहता। तभी तो जो पुराना राजा यहाँ पे था मैंने बहुत ही सपोर्ट यहाँ पे किया और फाइनली वो पुराने राजा की कम्प्लीटली बैंड यहाँ पे बच गई। तो ये भी कहती या या मुझे याद है पुराना राजा यहाँ पे मरा तो तू और कोई मोटा प्राइम मिनिस्टर था, तुम दोनों ने मिलकर टीम अप यहाँ पे किया और देश में जो सबसे बेकार लड़का यहाँ पे था, सबसे बेकार जो बेटा यहाँ पे था टू ये, उसको राजा यहाँ पे बनाया था कि वो अच्छे से देश यहाँ पे संभाल ना पाए और देश की पई पई पोई यहाँ पे हो जाए। या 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 मुझे याद है। लेकिन बाद में जो टूशू यहाँ पे था, टूशू तो टू ये को सपोर्ट यहाँ पे करने लगा, तुम्हारी प्लान की धज्जियाँ उड़ गई। जो सुनते वो भी कहता है या या पता नहीं टूशू का बच्चा, मुझे लगा वो आएगा टू ये को मारेगा और देश पे वापस वो कब्जा कर लेगा, लेकिन नहीं, साले ने तो भाई लिटरली उसको सपोर्ट यहाँ पे कर दिया।
तो जो सुनते ये भी कहती मैं कैसे विश्वास करूँ कि तू ली टियन है, जहाँ तक मुझे ये आइडिया, मुझे खबर मिली थी कि मोटा एक्सपोज हो गया, मोटे को मरवा दिया गया। उसके बाद ना जो ली टियन है, ली टियन को कोई अता पता भी नहीं है। तो मुझे ऐसा लगता है शायद ली टियन को पकड़ के रखा गया है तो कोई और है। हमारा मैं कहता कहता नहीं यार, मोटे को जैसे मरवाया ना तो साला भाई मुझे भी मरवाना चाहता था, लेकिन मैं बड़ा स्मार्ट आदमी हूँ, सही टाइम पर अपना दिमाग यूज़ किया, अपनी जान बचाई और जान बचाते यहाँ से निकल गया। तो सामने से वो भी कहते तो सच्ची में ली टियन है क्या? जहाँ तक कि मुझे आइडिया, पुराने राजा के अंडर में काम करने वाले जितने भी बंदे यहाँ पे थे ना, वो सब के सब बड़े स्मार्ट थे, स्पेशली ली टियन। अगर ली टियन ये आइडिया यहाँ पे दे जो आइडिया तूने अभी दिया है, हाँ तो शायद मुझे विश्वास यहाँ पर है कि ली टियन हो सकता है। लेकिन जहाँ तक कि मैंने सुना है भाई ली टियन कोई मिडल एज मैन है, यानी चालीस या पैंतालीस साल का, तो, तो भाई कुछ बीस बाईस साल का बस यहाँ पे लगता है। हमारा मैं कट्टा भी कहता है भाई रोज़ मैं सब्जियाँ खाता हूँ, कसरत यहाँ पे करता हूँ, जिम विम यहाँ पे जाता हूँ, हिलाता बिल्कुल भी नहीं हूँ, तो भाई थोड़ा सा जवान यहाँ पे लगता हूँ। वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं है। जो आइडिया मैंने तुमको यहाँ पे दिया है उस आइडिया का तुम्हारा क्या विचार है, बोलो, कॉपरेशन करोगी या नहीं करोगी? जो सुनते वो भी कहती है तुमको कॉपरेशन यहाँ पे करना है, तुम्हारे साथ मिलकर देश यहाँ पे बर्बाद करेंगे और बाद में ये जो ड्रैगन रूट है तुम हासिल करोगे, ड्रैगन की पावर ऑब्टेन करोगे और उस देश के नया राजा बन जाओगे, फिर जिन कंट्री के भी नए राजा और क्वेन कंट्री के भी नए राजा। जो सुनते हमारा मैं कहता कहता नो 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 भाई मुझे राजा बाजा बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मैं बस ये चाहता हूँ जो क्वेन कंट्री है ना भाई ये बर्बाद हो जाए। जो सुनते वो भी कहती है अच्छा क्वेन कंट्री बर्बाद करना चाहते हो, हम बाद में इसके बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी मुझे किसी आदमी के बारे में आइडिया लगा है जो दूर से हमारी सारी बातें सुने जा रहा है। तो ली टियन और आशा के बारे में आइडिया लग जाता है। हाँ तो आशा भी लग फक यार आइडिया लग गया, भागो यहाँ से, भागने की कोशिश करने वाली थी लेकिन डायरेक्ट पीछे आ जाती है। वो कहती क्या हुआ, तुम कहीं जा रहे हो? भाई चोरी चुपके से बातें सुन रहे थे, ज़रा बताओ तुमने क्या सुना। तो आशा तलिस्मैन निकाल के अटैक कर देती है, वो अटैक है ना वो लीडर डॉच कर लेती है। और सुनो यार वो लड़की एक अल्केमिस्ट है और अपनी आशा वो भी अल्केमिस्ट है, दोनों अल्केमिस्ट है। ज़्यादा का चाइनीज मांगे हमने देखा था, एल्केमिस्ट मतलब ऐसा आदमी जो कि पिल वगैरह बनाता है, लेकिन इसमें अल्केमिस्ट का मतलब पिल बनाना खाली नहीं होता, आर्टिफैक्ट बनाना, तलिस्मैन बनाना, ये सब बनाना होता है। तो उसका तलिस्मैन देख के ये आइडिया लगा लेती कि वाह तू भी एक अल्केमिस्ट है क्या, लेकिन मेरे से ज़्यादा बेहतरीन नहीं हो सकती, ये ले। इतना बोल के बिजली का जोरदार हमला वो कर देती है आशा पे, जो आशा पे गिरता है वो देख सकते हैं आशा का पूरा दीप आशा बन जाता है, हमें जल के भाई राख हो जाती है, मतलब मरती नहीं है, जिंदा है। पीछे से लिटियन भी कहता है अरे ठीक हो ना आशा, तो उसके पीछे भाई लीडर आ जाती है, वो कहती है हेलो जी कैसे हो, तुम्हारी कोई सपोर्टर यहाँ पे थी, बढ़िया थी भाई, बड़ी स्ट्रॉन्ग लड़की थी, लेकिन तुम दोनों ने गलत आदमी से, आई मीन गलत औरत से पंगा यहाँ पे ले लिया है, तुम्हारी तो खैर नहीं। पीछे से हमारे मेन कैरेक्टर भी सब कुछ यहाँ पे देखता है और फक यार ये क्या बात हुई, ली टियन यहाँ पर आया और ली टियन उसके हाथों में भी लग गया। वो सामने से डरा के पूछती बता तू है कौन, हमारे में कटे की ज़्यादा फटी पड़ी थी कि अरे यार मैंने ली टियन का नाम यूज़ किया है, अगर वो बोल देगा कि वो ली टियन है तो भाई मैं तो एक्सपोज हो जाऊंगा, एक काम कर भाई वो बोल दे कि भाई मैं टू ये हूँ, मैं राजा हूँ। सामने से वो कहता है वेल मैं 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 हमारी मेकेटा की फटी पड़ी के आगे बोली यार, तभी हमको फ्लैशबैक दिखाया जाता है। जो लीटियन बच्चा था, उसका बाप पुस्तक बताओ या तू ये किताबें क्यों पढ़ता है? और उसके बारे में पूरी कहानी बताई जाती है कि उसका बाप स्कॉलर था तो बचपन से लेकर बड़े होने तक है ना, उसने अपनी ज़िंदगी में जो ज़्यादातर चीज़ें देखी है, वो किताबें थी। लेकिन किताब एग्जैक्टली क्या होता है, हम किताब क्यों पढ़ते हैं? मुझे लिटरली कोई भी आइडिया नहीं है, लेकिन एक दिन अचानक से हम मेरे बाप ने मुझसे पूछ ही लिया कि बता हम किताब क्यों रीड करते हैं?
तो उस समय मैं क्या बोलूँ मुझे खुद ही समझ यहाँ पे नहीं आया क्योंकि मैं किताबें रीड करता था मुझे मज़ा आता था। मैंने कभी भी फिर सोचा ही नहीं कि भाई किताबें रीड करने के पीछे का मकसद, आगे का मकसद। मेरे बाप ने बोला कि किताबें ऐसी चीज़ है जिससे तू लिटरली दुनिया में सब कुछ यहाँ पे हासिल कर सकता है। अगर तेरा नसीब रहा तो तूने मेहनत किया तो तेरे बाप ने आई मीन तेरे दादा ने यानी मेरे बाप ने और मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत यहाँ पे किया उस चीज़ को हासिल करने का, नाम बनाने का। लेकिन हम कभी भी अपना नाम यहाँ पे बना नहीं पाए। इंसान की ज़िंदगी बहुत ही छोटी होती है, साठ, सत्तर या अस्सी साल। कोई बंदा लकी रहा तो सौ साल यहाँ पे जी लेगा और जब तक जिएगा लोग उसके बारे में याद रखेंगे, लेकिन जिस दिन वो मर गया कोई उसके बारे में याद नहीं रखेगा। तो तुझे किताबों द्वारा कुछ बड़ा करना है, इतना बड़ा करना है कि तेरे मरने के दो सौ, तीन सौ, चार सौ, भाई हज़ार साल बाद भी लोग तेरा नाम यहाँ पे याद रखे, तेरे बारे में लिटरली बच्चों को क्लास में हिस्ट्री पढ़ाया जाए, ऐसा ऐसा नाम तुझे तैयार करना है तेरे बाप के लिए। तो ये बातें जैसे ली टिया ने सुनी थी ना, एकदम उसके दिल में छप गया था उसकी बाप की बातें, जो आज तक बिल्कुल भी भुला नहीं पाया। लेकिन उसके बाद कुछ समय बाद या कुछ दिन बाद कह लो, और एक जंग हो जाती है, जिस जंग के अंदर उनके गांव पे भी हमला हो जाता है, गांव की पूरी हालत ख़राब हो जाती है। तो जाके मुझे एहसास हुआ कि किताब ये सारी चीज़ें तो सॉल्व यहाँ पे नहीं कर सकता और ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म हो जाता है। ये आधी इसकी हिस्ट्री थी, बाकी बाद में पता चलेगा अगली वीडियो में जो कि आएगा कल। मिलते हैं कल वाली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।